प्रकरती एक बार फिर जता दिया है कि अगर उससे जादा छेड़ चाड़ की गई तो प्रकरती अपना बदला लेने के लिए हमेश्वा तयार रहती है और हमारे साथ परवर्ण गुद है डॉक्टर अनिल जोशी जी प्रकरती एक बार फिर से बता रही है कि जादा छेड़ लगातार पुछले दो तिन दसकों से भी बता रही है तो दूसरी बात यह है कि दुर्भाग यह भी है कि दूसरों की द्वारा की गई छेड़चा हिमाले के लोगों को जेलनी पड़ती है यह ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंग के कारण जो सबसे बड़ी विबदा ह वो पहार को ही जेलनी पड़ती है क्योंकि फ्लैस फ्लड भी है तमाम तरह की बाढ़ आती हैं घटनाएं होती है हम कहीं दिल्ली लखनों का पेट भरने के लिए कही तरह की युजनाओं को लाते हैं सैलानियों के लिए लंबी चोड़ी सड़क बनाना चाते हैं मैं कहता हू कि वो सरख स्विकार है लेकिन जो अस्विकार है कि पहार के काम होनी चाहिए हमाले के साथ कारी होना चाहिए वो सैली मैदानी नहीं हो सकती और एक अच्छी बात यह है कि서 मंत्री पीमो ने इसको नोटिस में लिया है हो सकता है पूरे हिमाले राज्यों के लिए जोसी मट की पिया जोसी मट के लोगों को जो जहिलना पड़ा वो देश के लिए उधारन बने जिस तरीके से विकास की जो अंधी दौर चल रही है आपको क्या लग रहा है कि वह कहीं न आने वाले समय में हमने गंबिरता नहीं जताई सीमय तै नहीं की तो आप यह मान के चलिए यह और भी विद्वन सकारी हो जाएगा और यह मात्र सवाल हमारे जोसी मट का या पहाल का नहीं है दिल्ली को हवा मिट्टी पानी लखनों को कौन देता है यह पूरे देश है यह ह हमारे पानी से पलता है आप देखें के हरित करांती स्वेत कांतरी कहां से आती है हिमाले नहीं होगा उसके प्रति सामुइक चिंता नहीं होगी मेरा मानना है जोसी मट के लोग क्यों परिसान हो दिल्ली के भी होनी चाहिए लखनों के लिए होनी चाहिए इस घटना के लिए कि ie पहाड के अंदर बहुत कुछ कुछ रहे हैं लेकिन कौन सा इलाका पहाड का है जो सवेदिनसील नहीं पुरे पहाड के प्रती नीतियों का सवाल ख़ढ़ा किया चाहिए हिमाले का सवाल ख़ढ़ा किया जाना अखरी सवाल अब क्या इसका सॉलूशन क्या हो सकता क्योंकि जोशिमट चलो शुरुआत है लेकिन और भी शहर एं यो बिल्कुल खत्रे है कि देके मेरी मुखे का पता चले वो नहोंने पार की है या वो अभी आ सीमा में है अगर वो है तो उनकी सीमाओं को ना पार कर पाए कि एक नीति बननी चाहिए बिल्कुल इसके लिए नीति बनने चाहिए और परियामन विद्लगातार इसको लेकर सवाल उठाते रहे हैं जिस तरीके से हर जगा पर जो अपतिधिक डेवलब्मेंट के नाम पर नए नए प्रोजेक्ट तयार किया रहे हैं वो कहीं ना कहीं प्रकरती का नुकसान कर रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों को पूलतर से भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस्स ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं जोस्ट्वेटीफोर